CLASS9 की एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर 3, जिसमें कह रहा है if the point 3 4 lie on the graph of the equation 3y equals to a x plus seven, find the value of a. अगर ये पॉइंट, ये हमें कोऑर्डिनेट दिया गया है 3 और 4, ये पॉइंट जो है वो इस लाइन की, इस इक्वेशन की लाइन पर, ग्राफ पर जब हम इस इक्वेशन की लाइन बनाते हैं तो उस पर ये पॉइंट आता है। तो हमें ए की वैल्यू निकालनी है। जो भी हमें कोऑर्डिनेट दिया होता है, हमें कोऑर्डिनेट क्या दिया है 3 कोमा 4, जो भी कोऑर्डिनेट होता है उसमें फर्स्ट वैल्यू होती है x की और सेकंड वैल्यू होती है y की। तो हम यहाँ से कह सकते हैं x इक्वल्स टू होगा हमारा 3 और y इक्वल्स टू होगा 4। जो हमारी x और y की वैल्यू आई है उसे हम इस इक्वेशन में पुट कर देंगे, हमारी a की वैल्यू आ जाएगी। सो इक्वेशन है हमारी 3y इक्वल्स टू में ax प्लस में 7। वैल्यू पुट करते हैं x और y की इसमें, 3y 3 मल्टीप्लाई में y, ठीक है, ये 3 और y किस तरह से है, मल्टीप्लाई में एक दूसरे से, y की वैल्यू है 4, सो 3 मल्टीप्लाई में y की जगह हमने लिख दिया 4 इक्वल्स टू में a, a के बाद क्या है x, a मल्टीप्लाई में x है, x की वैल्यू है 3, सो a मल्टीप्लाई में 3 और प्लस में 7, 3 4 ज़ा हो जाएगा 12 इक्वल्स टू a को 3 में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 3a और प्लस में 7, 7 को दूसरी तरफ शिफ्ट कर देंगे, 7 को इस तरफ लेके आएंगे तो इस तरफ है 12, 7 उधर से आके माइनस हो जाएगा 12 में से और दूसरी साइड बचेगा 3a। 12 में से 7 को माइनस करेंगे तो आएगा 5, दूसरी तरफ आ जाएगा 3a एज इट इज। अब हमें a की वैल्यू निकालनी है तो 3 को भी इस तरफ हमें शिफ्ट करना होगा, 3 a के साथ मल्टीप्लाई में है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो इस तरफ है 5, डिवाइड में आ जाएगा 3, ठीक है, दूसरी तरफ मल्टीप्लाई में है तो इस तरफ आके डिवाइड में, सो ए की वैल्यू आ जाएगी हमारी 5 अपॉन में 3, ये हो जाएगा हमारा आंसर। सिंपल क्वेश्चन है, जब भी कोई पॉइंट किसी लाइन पर लाई करता है तो उस वही जो पॉइंट होगा हमारा उसके कोऑर्डिनेट ही हमारी एक्स वाई की वैल्यू होंगे, ठीक है, उसको हम इक्वेशन में पुट कर देंगे और हमारी वैल्यू आ जाएगी।